हेलो फ्रेंड्स, क्या आप प्रेग्नेंट हैं और आपको ORS पीने की सलाह दी गई है और आपको ये लग रहा है कि ORS पीना क्या प्रेगनेंसी में सेफ़ है या नहीं है? तो मैं Dr Sushila Saini आज आपको ये बताने जा रही हूँ कि प्रेगनेंसी में ORS पीना क्या सही है या गलत है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि प्रेगनेंसी अगर है तो अपने को पानी तो बहुत सारा पीना होता है, लेकिन यदि आपका बीपी कम आ रहा है या आपको चक्कर आ रहे हैं तो कई बार आपको आसपास के लोग सलाह दे देते हैं कि आप थोड़ा ORS ले लीजिए, क्योंकि जनरली क्या होता है जैसे अपने को घबराहट चक्कर होने लगते हैं या ब्लड प्रेशर डाउन होने लगता है तो लोगों को पता है कि ORS दिया जाता है। ORS जनरली जैसे ही डायरिया हो जाता है, दस्त लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ होने लग जाती है या शरीर में पानी की कमी होती है तो सिंपल पानी की जगह ORS पीने की सलाह दी जाती है, क्योंकि ORS के अंदर सोडियम, पोटेशियम और मिनरल्स काफ़ी सारे होते हैं जो कि पानी के साथ साथ बॉडी के अंदर मिनरल्स का लेवल भी बनाए रखते हैं, यानी कि electrolytes जो होते हैं सोडियम और पोटेशियम और क्लोराइड, उनका लेवल भी बॉडी में मेंटेन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जब भी ब्लड प्रेशर डाउन होगा तो हमें मिनरल्स और विटामिन्स की भी ज़रूरत पड़ती है जो कि हमें ORS से मिल जाते हैं। इसीलिए डायरिया वाले पेशेंट को, यानी कि जिसको बहुत सारे दस्त लग गए हैं या जिसको बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हो रही है, तो उन लोगों को ORS पीने की सलाह दी जाती है। अब प्रेगनेंसी में ORS सेफ है या नहीं है, तो डेफिनेटली इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं होता कि जो नुकसान करता है। इसमें सोडियम होता है, पोटेशियम होता है, लैक्टेट होता है और पानी होता है और थोड़ी मात्रा में ग्लूकोज होता है। इसके अलावा और ज़्यादा कुछ होता नहीं है। जैसे ही अगर प्रेगनेंसी होती है तो प्रेगनेंसी में ये सवाल आता है कि कोई भी चीज़ अगर अपन बाहर ही लेते हैं, कोई दवाई लेते हैं या कोई भी जूस लेते हैं, सूप लेते हैं या कुछ भी चीज़ लेते हैं, तो उसमें कोई ऐसा इंग्रेडिएंट या ऐसा पदार्थ या ऐसा केमिकल नहीं होना चाहिए जो कि बच्चे को नुकसान करता है। लेकिन ORS के अंदर अपन सब जानते हैं कि इसमें सोडियम, पोटेशियम, सिट्रेट और ग्लूकोज के अलावा ज़्यादा कुछ होता नहीं है, जो कि प्रेगनेंसी में पूर्णतया सेफ़ है। इसलिए यदि आपको किसी ने सलाह दी है ORS पीने की तो आप ORS ले सकते हैं। जनरली ORS पीने के इंडिकेशंस, अगर आपको बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग्स हो रही हैं और पानी के साथ आपको चक्कर आ रहे हैं या ऐसा लग रहा है कि घबराहट हो रही है, तो पानी की जगह पर आप ORS ले सकती हैं। आपको डायरिया हो गया है और आपके शरीर में पानी की कमी हो गई है तो भी आप ORS ले सकती हैं। इसके अलावा आपको उठने बैठने में आपको चक्कर आ रहे हैं, आपका सिर घूम रहा है, आपको लग रहा है कि ब्लड प्रेशर डाउन हो गया है, तो भी आप ORS ले सकती हैं। इसके अलावा रूटीन में भी अगर आप दिन भर में एक बार एक गिलास आप ORS लेती हैं तो भी कोई नुकसान नहीं होगा। और प्रेगनेंसी में ORS लेना सेफ़ है, इसलिए इस बात की टेंशन बिल्कुल ना करें कि ORS ले सकते हैं या नहीं ले सकते। लेकिन मैं आपको ये सलाह दूंगी कि जब आपको प्रेगनेंसी है तो आपको तीन से चार लीटर नॉर्मल पानी भी पीना होता है। इसके अलावा आप नींबू पानी ले सकती हैं, नारियल पानी ले सकती हैं, दाल का पानी ले सकती हैं, सूप ले सकती हैं, छाछ ले सकती हैं, लस्सी ले सकती हैं, दूध ले सकती हैं। बाहर की नहीं लेनी होती है, लेकिन आप मिल्क शेक बना सकते हैं, कॉफ़ी बना सकते हैं और बहुत सारे फ्रूट शेक्स भी बना सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप आराम से ले सकती हैं, लेकिन आपको कोल्ड ड्रिंक्स नहीं लेनी है, बाहर के प्रिजर्वेटिव एडेड कोई भी ड्रिंक्स किसी भी प्रकार की नहीं लेनी है।
और ऐसी कोई चीज़ जिसमें कि हमें ये नहीं पता कि इसमें एग्जैक्टली क्या क्या मिला हुआ है तो वो भी नहीं लेना है, क्योंकि वो केमिकल्स बच्चे को नुकसान कर सकते हैं। लेकिन सेफली आप ORS ले सकती हैं। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।